हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक Solar Energy के ऊपर है। दोस्तों, आपने बड़ी बड़ी प्रीमिसेस या बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में देखा होगा, जैसे कि स्कूल हो गए या हॉस्पिटल्स हो गए, उनके रूफटॉप पर इस तरह के पैनल्स लगे होते हैं। आप में से कई लोग जानना चाहते हैं कि ये पैनल्स क्या काम करते हैं, क्या है इसके पीछे की साइंस। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा और दोस्तों मैं वादा करता हूं आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी। आप इस वीडियो के माध्यम से पूरा जान पाएंगे कि ये पैनल्स क्या हैं, कैसे काम करते हैं और क्या है इसके पीछे की साइंस। अगर दोस्तों आप चाहते हैं इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लेना तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में एंड तक। मेरा नाम है गुरप्रीत, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Think Any. चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज के टाइम में आप जो एनर्जी है Solar Energy, इसका यूजेस काफ़ी ज़्यादा होने लग गया है। तो जो Solar Energy है वो क्या है, ये ये इसकी डेफिनेशन क्या है? तो दोस्तों ये एक ऐसा डिवाइस है जो सनलाइट को, जो सनलाइट के अंदर जो एनर्जी होती है उसको कन्वर्ट करता है electricity में। या आप ऐसे कह सकते हैं कि जो सनलाइट के अंदर जो भी जो उसकी हीट है उसको एब्जॉर्ब कर कर और जो उसको डीसी के करंट के अंदर फ्लो कर कर आउटपुट कर कर बाहर निकालता है। अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब इसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन भी पता होनी चाहिए कि ये कहाँ से आया या किसने बनाया। तो दोस्तों ये साइंटिस्ट है, इनका नाम है एडमंड बेक्यूरे और ये 19 साल के थे जब इन्होंने अपने फादर की लेबोरेटरी में फर्स्ट टाइम में इस तरह के एक सेल को बनाने की कोशिश की थी या बनाया था। और इन्होंने जो सेल बनाए थे उन सेल को बोला जाता है पीवी सेल्स, यानी कि फोटोवोल्टिक सेल्स, जिनको हम सोलर सेल भी बोलते हैं। अब आगे चलते हैं दोस्तों। अब इसके अंदर सोलर सेल के अंदर किस तरह का मटेरियल यूज़ होता है? तो दोस्तों इसके अंदर जो सबसे प्राइमरी मटेरियल होता है वो होता है आपका कार्बन, और जो सेकेंडरी होता है वो होती है सैंड, या जिसको हम सिलिकॉन डाइऑक्साइड या जो कार्बन है उसको हम कोक बोलते हैं। दोस्तों इन दोनों मटेरियल को जब कंबाइन करके 200 डिग्री तक इसको फर्नेस के अंदर बनाया जाता है तो हमें क्या मिलता है? सिलिकॉन, जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है इसके लिए मटेरियल है जो solar के लिए यूज़ किया जाता है। और इसका एटम नंबर, एटॉमिक नंबर है 14 और ये एक सेमीकंडक्टर है। दोस्तों जो सेमीकंडक्टर होता है यही इसकी सबसे बढ़िया प्रॉपर्टी है जिसके लिए ये यूज़ किया जाता है, क्योंकि इस तरह के मटेरियल्स ही हैं जो ये दोनों तरह की जो electricity है वो प्रोड्यूस करने में हेल्प कर सकते हैं। अब मैं आपको आगे बताऊंगा कि ये किस तरह से काम करते हैं या क्या इसके पीछे की साइंस है। दोस्तों जो भी आपका ये सिलिकॉन होता है, जो इसका स्ट्रक्चर होता है, जिसको आप एटॉमिक स्ट्रक्चर भी कह सकते हैं, इसके जो आउटर शेल होता है उसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन होते हैं।
जो इंटरनल होता है उसके अंदर दो, जो सेकेंडरी है उसके अंदर आठ और जो आउटर होता है उसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। बट जो इनकी बाउंडिंग स्ट्रक्चर बाउंडिंग होती है उसकी वजह से कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर सकता। आपने भी पढ़ा होगा कहीं ना कहीं या देखा होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ करने के लिए तभी यूज़ कर सकते हैं जब उसके अंदर किसी तरह का फ्लो हो, यानी कि एक जगह से चलकर और दूसरी जगह ख़त्म हो, उसके बीच में आप कोई भी अपना लोड लगाएंगे और उसकी वजह से वो चल सकेगा। बट इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, बट इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, जो आपका सिलिकॉन का स्ट्रक्चर है उसके अंदर सिर्फ चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये कहीं भी मूवमेंट नहीं कर सकते, इसलिए इसके अंदर नो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट का लॉ लगता है। बट दोस्तों एक और मटेरियल होता है जिसको हम फास्फोरस कहते हैं। इसके अंदर भी क्या खासियत है, इसके जो इंटरनल स्ट्रक्चर है वो तो सेम सिलिकॉन जैसा है, बट जो इसका आउटर शेल है उसके अंदर चार इलेक्ट्रॉन ना होकर पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। यानी कि इंटरनल स्ट्रक्चर इनका सेम है बट आउटर स्ट्रक्चर के अंदर एक इलेक्ट्रॉन इसके अंदर ज़्यादा होता है। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने क्या किया, इसको इसके साथ डोपिंग करा दी, यानी कि किसी चीज़ को किसी चीज़ के साथ मिला देना डोपिंग कहलाता है, यहाँ उसको हिंदी में बोला जाता है अशुद्ध कर देना। अशुद्ध करने के बाद या डोपिंग कराने के बाद जो हमारा नया स्ट्रक्चर आया वो इस तरह का बन के आया। जो सिलिकॉन के एटम है वो तो आपस में कंस्ट्रक्ट होके मूवमेंट नहीं कर पा रहे, बट जो फास्फोरस है उस उसने भी सिलिकॉन के साथ चार जो आपके इलेक्ट्रॉन है उन्होंने स्ट्रक्चर तो बना लिया, बट उनका एक इलेक्ट्रॉन अभी भी फ्री है। यानी कि इस तरह का स्ट्रक्चर बनता जाएगा और आपका एक इलेक्ट्रॉन फ्री होता जाएगा। इस तरह का जो मटेरियल बनता है उसे एन टाइप मटेरियल कहते हैं, जिसके अंदर से हमारा इलेक्ट्रॉन तो मूवमेंट करने के लिए तैयार है, यानी कि एक एक इलेक्ट्रॉन हमें एक्स्ट्रा मिल रहा है। अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या क्रिएट होती है कि आपने भी इलेक्ट्रिसिटी का रूल तो पता होगा कि इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करने के लिए एक पूरा डायग्राम या पूरा एक आ, आ, आपका डायरेक्शन ऑफ फ्लो करंट चाहिए, मतलब उसको एक डायरेक्शन चाहिए कि जहाँ से स्टार्ट होकर ख़त्म कहाँ होगी। अब इसके अंदर क्या है दोस्तों कि इस तरह का एन टाइप मटेरियल तैयार करने के बाद हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन तो आ गया, बट अब ये जाएगा कहाँ, ये कहाँ मूवमेंट करेगा, इसको जाना कहाँ है, इसको अपना एरिया या अपना जो भी डेस्टिनेशन है वो नहीं पता। तो इसके लिए दोस्तों साइंटिस्टों ने और क्या किया कि एक मटेरियल और आता है उसको बोरोन कहा जाता है। बोरोन की जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है उसके अंदर क्या होता है कि उसके आउटर में चार आपके इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके अंदर तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं और एक शेल जो आउटर स्ट्रक्चर में वो खाली होता है, यानी जिसको आप होल कह सकते हैं। यानी कि ये बोरोन इस तरह का मटेरियल है कि इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन का की जगह खाली है। हमारे पास दो अलग अलग तरह के मटेरियल तैयार हो गए, एक के अंदर इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं और एक दूसरा उसको रिसीव करने के लिए रेडी है, यानी कि ये हो गया सेंड एंड रिसीव वाला ऑप्शन। अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या क्रिएट होती है कि हमारे पास दो मटेरियल तो आ गए, जैसे कि जिसके अंदर हमने फास्फोरस की डोपिंग की है वो एन टाइप मटेरियल हो गया, और जिसमें बोरॉन की डोपिंग की है वो आपका पी टाइप हो गया। बट अब इसके अंदर जो ये स्ट्रक्चर है, जब हम इस सारे मटेरियल को कंबाइन कर देंगे तो जो आपका फास्फोरस वाले डोपिंग वाला है वो उसका इलेक्ट्रॉन इसके अंदर मैच हो जाएगा, यानी जो हमने बनाया हम फिर उसी सिचुएशन में वापस आ जाएंगे कि जहाँ पर ना कोई फ्लो होगा और ना कोई लेने वाला होगा। इस तरह की प्रॉब्लम से बचने के लिए साइंटिस्ट ने क्या किया कि अब इसकी मूवमेंट करवाने के लिए एक नई चीज़ बनाई जिसको हम बोलते हैं पी एन जंक्शन। अब पी एन जंक्शन क्या है, जैसा कि आपने जो आपके जंक्शंस बनाए जाते हैं इसलिए बनाए जाते हैं कि उसमें कई तरह की ट्रेन्स आती जाती हैं तो उनको जंक्शन कहा जाता है। तो इसी तरह इसको भी पी एन जंक्शन कहा जाता है। इसमें दोस्तों क्या किया गया साइंटिस्ट ने, साइंटिस्ट ने क्या किया, एक लेयर तो हमारी जो फास्फोरस वाली थी वो तैयार कर ली और एक लेयर तैयार कर ली हमारी बोरॉन वाली। अब इन दोनों लेयरों को जब आपस में जोड़ा गया और जब इसमें हीट को डाला गया या हीट ऊपर से सनलाइट डालेगी तो इसके अंदर क्या हुआ कि जो तो हमारा एन टाइप मटेरियल था जिसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन थे, अब वो इलेक्ट्रॉन निकले और यहाँ से जो एम्प्टी होल है वो भी बनने स्टार्ट हो गए। अब ये दोनों की वजह से क्या हुआ, इन दोनों ने जब आपस में मिलना स्टार्ट किया तो बीच में एक डेप्लेशन रीजन बन गया। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर तो हॉल खाली हैं और यहाँ पे आपके इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिसीव करने के लिए खाली हैं, बट ये दोनों मटेरियल जब आपस आपस में मैच हुए तो बीच में एक ऐसा रीजन बन गया जहाँ पर अब कुछ भी नहीं था कि यहाँ से निकले और यहाँ पर रिसीव कर लिए, एक रीज़न ऐसा बन गया जिसके अंदर से अब ना इलेक्ट्रॉन निकल पा रहे हैं और ना वो ले पा रहा है। इसी कारण से इसके अंदर से एक चार्ज बनता है, जैसे जो जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं वो एक इस साइड पे पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा और इस साइड पे नेगेटिव चार्ज बन जाएगा। अब दोस्तों इसके अंदर जैसे ही अब सनलाइट पास हो रही है, अब इलेक्ट्रॉन तो निकल रहे हैं, अब उसको कहाँ फ्लो कराना है, तो साइंटिस्ट ने क्या किया, उसके अंदर से दो वायर लगा दी, एक साइड से वायर पी साइड पे और एक साइड पे एन साइड पे। अब इससे क्या होगा कि हमारे जो पी इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उसको सर अपना पूरा सर्किट पूरा करने के लिए एक पाथ मिल जाता है। इसी का दोस्तों साइंटिस्टों ने फ़ायदा लेते हुए बीच में कुछ भी आप लोड लगाते हैं, बल्ब लगाते हैं या एनीथिंग एल्स, कोई भी आप अपना इलेक्ट्रिसिटी का डिवाइस लगाते हैं तो वो चलने लग जाता है। बट इस तरह के जो पी एन जंक्शन होते हैं या जो भी सोलर से हम एनर्जी लेते हैं वो डीसी होती है, जिसको हम डायरेक्ट करंट बोलते हैं। इसी वजह से इसके अंदर से हमेशा डीसी या डायरेक्ट करंट ही निकलता है। अब दोस्तों आगे चलते हैं। अब साइंटिस्टों ने इसकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए क्या किया, ये जो आपका पी एन जंक्शन है इसका ये साइड व्यू है, इसके अंदर क्या किया, जो आपकी एन टाइप लेयर है उसको छोटा कर दिया गया और जो पी टाइप लेयर है उसको बड़ा कर दिया गया। यानी कि इसकी थिकनेस को कम करके इसके अंदर डोपिंग की मात्रा फास्फोरस की बढ़ा दी गई। इसके कारण हुआ क्या, इसके कारण जो हमारा डेप्लेशन जोन है, यानी जहाँ पर ये दोनों आके मैच कर रहे हैं, वो एरिया बढ़ गया। अब वो एरिया बढ़ने की वजह से हमारे जो इलेक्ट्रॉन हैं और जो इलेक्ट्रॉन जनरेट हो रहे हैं और जो होल जनरेट हो रहे हैं, उनकी मात्रा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई। अब उससे क्या होता है, जैसे ही सनलाइट आती है, सनलाइट जैसे ही हिट करती है आपके डेप्लेशन जोन में, इसमें से काफ़ी ज़्यादा से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं और होल्स निकलते हैं। इलेक्ट्रॉन तो ड्राइविंग फोर्स की वजह से ऊपर को चले जाते हैं और जो आपके होल्स होते हैं वो ड्राइविंग फोर्स की वजह से नीचे की तरफ चले जाते हैं। अब जैसे ये जाएंगे, इसके बीच में एक, एक लोड या वायर लगा दी गई है और उस वायर की सहायता से हम कोई भी इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब दोस्तों आगे solar panel जो होते हैं, हमारा सबसे पहले जो यूजेबल जो थिंग होता है वो होता है ये, जिसको हम कहते हैं solar cell. इसके अंदर क्या होता है, जो ये आपके ये पार्ट होते हैं इसको बोला जाता है फिंगर्स, और जो ये वाइट पार्ट है इसको बोला जाता है बस बार। इसके अंदर क्या है कि जो सेल्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा आपके ये कह सकते हैं नाजुक होते हैं, तो इनको कंबाइन करने के लिए छोटा-छोटा पार्ट में बनाकर आपस में बस बार की सहायता से जोड़ा जाता है। तो इस तरह के सेल को जो एक पार्ट होता है इसको solar cell कहते हैं। और जब इसको कंप्लीट पूरा बनाकर एक जगह के ऊपर पैरेलल लगा दिया जाता है तो वो एक पैनल बन जाता है, जिसे हम solar panel के नाम से जानते हैं, जो घरों की छतों के ऊपर देखा जाता है। अब इसके अंदर जो स्ट्रक्चर होता है ये आपका solar panel का, जो इसका सबसे आउटर का जो पार्ट होता है वो होता है एल्युमिनियम फ्रेम का, और उसके बाद जो सेकंड होता है वो होता है टेम्पर ग्लास का। इसका क्या काम है कि ये जैसे ही आपकी जो हीट आती है उसको मैक्सिमम से मैक्सिमम अब्जॉर्ब करवाता है और बहुत ही कम मात्रा में बाहर निकलने देता है। फिर उसके बाद आता है एनकैप्सुलेट EVA कहते हैं। इसका क्या काम है, ये आपकी कोई भी जिस तरह की रस्ट होती है या आपका एक्स्ट्रा हीट होती है या हाई हीट किसको कह सकते हैं, या आप ये कह सकते हैं कि किसी तरह का मॉइस्चर वगैरह होता है, ये इन सब चीज़ों से सेल्स को बचाने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए लगाया, ऊपर भी लगाया जाता है और नीचे भी लगाया जाता है। उसके बाद सबसे नीचे एक बैक शीट होती है और उसके बाद एक जंक्शन बॉक्स होता है जिसकी सहायता से दो वायर बाहर निकलती हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये solar panel work करते हैं। मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो please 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 like share and subscribe my video. बने रहिए मेरे साथ दोस्तों, मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। Thank you, good bye, जय हिंद।